नमस्कार दोस्तों तो अभी हम बात करेंगे JF2D मसीन के बारे में यह मसीन कामों में कारगर है पहला काम जो यह करता है कि हरा चारा काट लेता है यहां से हरा चारा इमलेट है और साथ में इसमें मक्का है यह है दलिया है खली है सबीचीज को ग्रांड कर लेता है मतला दर लेता है और आटा भी बना लेता है साथ में यह मसीन में 3HP का सिंगल प्रे से मोटर लगा हुआ है और JF2D विधाता ब्राजील का मसीन है इसका इंपीर लगा हुआ है देख सकते हैं ऐसे मसीन काम करता है स्टार्ट करने पर आपको तो है इस पर से इंटर्फ्यर साथा स्टार्ट करता है किसानों के लिए डेवी फर्मर के लिए एक दाम इल्कूल करांटी कारी मसीन है एक 20-25 दायों के लिए घर के कर लेता है किसी भी चीज के लिए कहीं जाने की जवर्त नहीं पड़ती है तो आप भी इस मशीन का उपियोग कर सकते हैं थैंक्यू भगने बाद इस हम भगने बादे क्वाने बातरी है झाल कर सकते हैं आम मस्का दोटो वेशन वेशना वाında लिएयोग कर एंवार्प आपका स्वाजत है आज हम आपको ले आये हैं देखिए पीछे दिखाओ बैश्नभी और डेरी फार्म का तो अब आप इधर देखिए इधर दिखाना बेटा दिरे दिरे यह हमने सूपर नेपियर लगाया था बहुत तीन करीब तीन महीने पहले तो इसमें से कई नाट या इ दूदूदूध पादन हो रहा है इसमें प्रोटीन 18 परसेंट होता और यह थाइबर जो है 100 परसेंट होता है इसके अंदर है यह देख सकते हैं एक फेन हमने लगाया था 1 बैप मात्र एक पेन लगाया था जो बैब सुब्सक्राइब है इसको जड़ में आपको हम दिखात यहां पर हमने एक पेंडे एक पेंड लगाया था वहां पर देखिए कितना पेंडे हो चुका है यह देखिए एक, दो, तीन, एक काटा है हमने चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दो, इगारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, तोला, सत्रा, अठारा, पुनी, बीश, एक प्रई, बाई, ते, 24, 30, 26, 27, 28, 29, 30, तो मातर एक गुल्ली ऐसा लगाया था छोटा सा, ऐसा गुल्ली हमने लगाया था जमीन में, आज 24 से 30 जो है गुल्ली हर पेंड में निकल चुका है, तो एक ही गुल्ली से हम पुरा गायों का एक दिन का चारा बना सकते हैं, इसमें 18% प्रोटीन होता है, इसमें सुगर, गुलकोच की मातरा 28-37% होता है, तो गायों के लिए दूद उतपादन में करांतिकारी बदलाव लाएगा सूपर नेपियर, तो आप देख सकते हैं, सूपर नेपियर का जो कमाल है, बहुत ही एफेक्टिव है, यह हमारा विदेश का जो दूदाना वेता दिखाने, नया सूपर नेपियर हमने लगाया है, इसमें से निकलना भी सुरू हो गया है, यह सूपर नेपियर निकल रहा है, इसमें से एदेखिये, ध्यान से, इसके अंदर से बाहर निकल रहा है, तो यह नेपियर हमने लगाया है, और यह पूरा एरिया जो बचा हुआ एरिया में हमने इसको सूपर नेपियर को लगाया है, इधर जितना भी एरिया आधा कठा ता करीब 100 पेर हम इसमें सूपर नेपियर लगाये हैं, तो दोस्तों, यह सूपर नेप तो आप देख सकते हैं वो जो है वीडियो को अभी हम थोड़ा दिर के लिए रोक यह देखिए सामने खेप में भी हमने लगवाया था उपर नेपिएर इसमें बहुत अच्छी हो गया है और इसके साथ भी इन्होंने कुछ सर्सो का पेड़ लगा दिया था जिससे सर्सो का उत्पादन भी लिlar है तो घास के साथ साथ जो है नेपि आसथ साथ साथ नगा सका भी उत्पादन कर लिया नहुंने तो बेटा आखिया यहां पे जो है बहुत अच्छा इसका प्रोडॉक्ट्चन दिखाई दे रहा है इसके अंदर जो पेण है एक दो तीन चार पांग शे शाथ आठ नो दस गारा बारा तेरा चौदा पंदरा सोला सतरा ठारा उनीश वीश एकीश बाइस तेश चोवीश पचीश शबीश सताइस इसमें भी लमसम 32 पेंड निकला है जो पीछे जो वीडियो हमने दिखाया था उसमें भी लमसम इतना ही इसमें 18% प्रोटीन इसमें 18% प्रोटीन और लमसम आपको बताते हैं कि 32 से 30 से 32 परसेंट गुलुकोज सुगर की मात्रा है और फाइबर 100 परसेंट मतलब हम पूरा इ है 100% सुपाच है गोबर पतला नहीं होगा और गायों के लिए एक दम यह जो है क्रांतिकारी घास है एक बार लगाने के बाद 6 साल तक चलता है साल में कम से कम 4 से 5 बार काट सकते हैं तो बहुत बड़ा एक बदलाव है घास में जो डेरी सेक्टर में किसानों के लिए बहु की बार के लगाने की जो है अब्री सेटनों के बार का बारक स्वफी थेर में जो है एक बारक से कम चादे के पहां है ऑड़ा यह जो यह जो है झाल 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 झाल